दिनांग 24-7-18 को थाना पनेरा के गोना के पूर ग्राम पधान पती सी तेज पताप को गोली मार के गंभी रूप से घाल कर दिया गया था जिनका दोरान इलाज गोरगपुर में मत्तु हो गई थी इस सम्मंद में उनकी पत्नी के द्वारा 307-302 आईपीसी का मुकदमा पंज प्रिकत कराये गया था घटना के अनाबाण के लिए पुलिश अदिक्षक महोते द्वारा टीम का गठन किया गया था टीम द्वारा घटना का जनाबाण करते हुए तीन सातिर अपराधियों को गिरिपतार किया गया है आकास उर्ख बंटी रजनीश सिंग तथा सिवं पामिल था जीतें दसाहनी जो इस समय गोरगूर जेल में निरुद्ध है घटना के संबंध में जानकारी हुई एक अस्थानी व्यक्त की तेजपदाग के साथ बन विभाग में लकडी पकड़ाने को लेकर के रंजिस थी उसके द्वारा इन बदमासों को किराये पर हायर कि गई घटना के संबंध में 11 से पूछताज करने पर अपराधियों ने अपना जुम स्विकार करते हुए यह बताया कि इनके द्वारा रहकी की गई थी ग्राम पधान को घर को देखा गया था तथा इसके बाद नियोजित तरीके से इसमेहत्या की गई थी अपराधियों के से घटना में प्रियुक्त आला कत्ल 315 बोर का तमंचा कार्तूस तदा मोटर साइकिल जिस पर बैट के बदमास आए थे वह बरामत कर ली गई है यह सातिर अपराधी हैं गोरकपूर देवरिया महराज गंज में इनके द्वारा लूट हत्या की घटनाय कारित की गई हैं ती सिंग के उपर 25,000 रुपए का इनाम था इसमें जो अपराधी जीतेंद साहनी है गोरकपूर में निरुद्ध है उसका इस अभ्योग में वारंट बनवाया जाएगा जो अस्तानी अभ्योगत है उसकी गिरभतारी का प्रयास किया जा रहा है